नमस्कार दोस्तों, फिर से Read and pass GS में आपका स्वागत है। और इन दिनों हम आधुनिक भारत के अंतर्गत जो हैं अठारह के विद्रोह का चर्चा कर रहे हैं लगातार। कई खंडों में हम इसको बांटें और उसका अध्ययन किए। आज अठारह से जो विद्रोह है उससे रिलेटेड जो भी प्रश्न आपका पिछले 25 साल में पूछे गए हैं उसका मैं डिटेलिंग कर रहा हूँ। ये भी आपका एक और दो भाग में हो सकता है, तीन भाग तक जा सकता है, लेकिन इतना करने के बाद आपका एक भी क्वेश्चन जो है अठारह के विद्रोह से नहीं छूटेगा। तो बोर्ड पे जो आपका प्रश्न दिख दिख रहा है, हो सकता है देखने में थोड़ी सी कठिनाई हो, लेकिन आप मेरे बातों को गौर करेंगे। मैं सारे प्रश्न को दो बार तीन बार रिपीट करूँगा। आपको बस इतना ही करना है कि बस कान में लगा करके या फिर ध्यानपूर्वक सुनना है, तो आपको सारे प्रश्न आपके माइंड में चले जाएंगे। तो चलिए हम लोग बिना समय को व्यतीत किए हुए स्टार्ट करते हैं। पहला जो आपका प्रश्न है एनफील्ड राइफल। आप जानते हो कि अठारह के विद्रोह में जो आपका तत्कालिक कारण रहा वो आपका एनफील्ड राइफल रहा, जो अठारह सौ छप्पन के ब्राउन बेस के जगह इसको लाया गया था। तो याद रखिएगा, पूछेगा सवाल आपसे कि एनफील्ड राइफल को कब लाया गया, तो अठारह सौ छप्पन में। किसके जगह लाया गया, तो ब्राउन बेस राइफल के जगह। दूसरा आपका है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था, तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपनी आंखों से जो कवि देखा था उर्दू कवि, वो है आपका मिर्ज़ा गालिब। तो प्रश्न पूछेगा कि कौन सा उर्दू कवि जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को अपनी आंखों से देखा था, तो मिर्ज़ा गालिब, याद रखिएगा। इसके बाद सिपाही विद्रोह जो है अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले कहाँ से शुरू हुआ, तो मेरठ से शुरू हुआ। यानी पूर्ण रूप से देखा जाए तो आपको मेरठ से ही शुरू हुआ। अगर हम बैरकपुर छावनी की बात करें तो वहाँ से तो मंगल पांडे केवल अकेले नेतृत्व किया था, लेकिन मेरठ से पूरा सैनिक का ग्रुप ही इसका नेतृत्व किया था। तो याद रखिएगा, अगर आपको पूछेगा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है कहाँ से शुरू हुआ, तो मेरठ से। इसके बाद इलाहाबाद को आपातकालीन केंद्र बनाया था लॉर्ड कैनिंग ने, यानी लॉर्ड कैनिंग जो है इलाहाबाद को आपातकालीन केंद्र बनाया था ताकि वहाँ से सैनिकों को भिन्न भिन्न जगह आसानी से भेजा जाए। इसके पीछे वर्णन कारण यह था कि इलाहाबाद जो है सेंटर में पड़ता था और मुख्य रूप से जो आपका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो भाग लिए थे सैनिक वो इसी प्रांत से थे, इसलिए इमरजेंसी जो आपका पॉइंट बनाया था वो आपका इलाहाबाद बनाया था। इसके बाद मंगल पांडे यहाँ पे देखिए कहता है मंगल पांडे जो है आपका कौन सा बटालियन से जुड़ा हुआ था? तो चौंतीसवीं बटालियन से वो जुड़ा हुआ था। वो आप बैरकपुर छावनी से जुड़ा हुआ था जो कि बंगाल में है। तो चौंतीसवीं याद रखिएगा कि चौंतीसवीं जो है बंगाल नेटिव इन्फेंट्री से आपका जुड़ा हुआ था कौन? मंगल पांडे। इसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे भारतीय सेना का नवगठन के लिए कौन सा आयोग का गठन किया गया। अब जो है अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह घट गया तो अंग्रेज़ों को महसूस हुआ कि फिर से सेना का आपका नेतृत्व किया जाना चाहिए, फिर से इसका रिन्यूअल किया जाना चाहिए। तो उसके लिए जो है आपका पील आयोग का गठन किया गया था। वीवीआई क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाएगा कि अठारह सौ सत्तावन के बाद जो है नवगठित सैनिक आयोग का गठन किसके द्वारा किया गया? तो आपका पील आयोग के द्वारा किया गया। इसके बाद विद्रोह की असफलता का कारण क्या बना? तो योजना और केंद्रीय संगठन का अभाव। आपने देखा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो आपका घटा, उसमें आपका ना तो कोई योजना था और ना तो केंद्रीय कोई संगठन था। तो इसका सबसे बड़ा कारण रहा केंद्रीय संगठन की कमी। इसके बाद कहता है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रमुख कारण क्या था? तो कारण तो बहुत था, लेकिन जो खास कारण था वो था ब्रिटिश साम्राज्य की नीतियाँ। यानी ब्रिटिश साम्राज्य की जो नीतियाँ थी वो बिल्कुल आपका गलत था और इसी गलती का भुगतान उसे इतने बड़ा विद्रोह के रूप में देखने को मिला। इसके अलावा जो है एनफील्ड राइफल, एनफील्ड राइफल भी जो है, क्योंकि उसके जो कारतूस थे वो आपका चर्बी के बने हुए थे और लोगों में ऐसा संदेह फैल गया था, ऐसा खास करके सैनिकों में, कि जो कारतूस है उसका खींचने वाला जो है वो गाय या चर्बी का बना हुआ है, तो इस कारण से भी विद्रोह हुआ। और तीसरा महत्वपूर्ण जो कारण था वो था हिंदू मुसलमान के धर्मों में हस्तक्षेप का संदेह। यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट जो था वो क्या कर रहा था कि अंग्रेज के, अंग्रेज जो था वो आपका हिंदू और मुसलमान के धर्म में ज़बरदस्ती हस्तक्षेप कर रहा था। तो ये मुख्य कारण माने जाते हैं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का। इसके बाद हम लोग अगला पॉइंट पे कहेंगे तो आपको क्लियर है मंगल पांडे आपका कहाँ से जुड़े हुए थे? तो बैरकपुर छावनी से जुड़े थे। उसी ने सबसे पहले सर्जेंट की हत्या की थी और उन्हें जो फिर है ये घटना 29 मार्च को घटा था, फिर 8 अप्रैल को उनको फांसी की सज़ा भी दे दी गई। तो आपको ये प्रश्न भी, भी यही पूछता है कि मंगल पांडे किस छावनी से थे? तो बैरकपुर छावनी से थे। बैरकपुर छावनी आपका बंगाल में स्थित है। इसके बाद आ जाइए, रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम मणिकर्णिका थी, यानी रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? मणिकर्णिका। और रानी लक्ष्मीबाई जो भी है झांसी से नेतृत्व कर रही थी, क्योंकि गोद प्रथा का जैसे ही प्रतिबंध लगाया था लॉर्ड डलहौजी ने, तो इसके विरोध में उसने अंग्रेज़ों से लोहा लिया। और उनका हालांकि जो झांसी की रानी थी मणिकर्णिका, वो उनका जन्म वाराणसी में हुआ था, है ना। तो याद रखिएगा। आगे आइए, कहता है अठारह सत्तावन के विद्रोह के समय जो आपका इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? यानी अठारह सत्तावन का जब विद्रोह हो रहा था तो इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो वो था पामर्स्टन। याद रखिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है, पूछेगा कि जब अठारह सत्तावन का विद्रोह हो रहा था तो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन थे? तो पामर्स्टन थे। कौन थे? पामर्स्टन। लेकिन यही पूछा जाए कि जब आपका अठारह सत्तावन का विद्रोह हो रहा था तो उस समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो वहाँ पर उत्तर हो जाएगा लॉर्ड केनिंग। अगर आपका गवर्नर जनरल की बात करेगा तो लॉर्ड केनिंग, और अगर इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का बात करेगा तो पामर्स्टन। तो याद रखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड का जो प्रधानमंत्री थे वो पामर्स्टन थे और भारत के जो गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड केनिंग थे। या फिर क्वेश्चन को ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है कि अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो उस समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो आपका उत्तर होना चाहिए लॉर्ड केनिंग, है ना। इसके बाद आती है लक्ष्मीबाई का जो समाधि है वो ग्वालियर में है। कहाँ है लक्ष्मीबाई का समाधि? कहाँ है? ग्वालियर में है। ग्वालियर कहाँ? मध्य प्रदेश में। इसके बाद आइए अठारह सौ सत्तावन में सेना का मुख्यालय शिमला में था, यानी मुख्य रूप से सेना का जो मुख्यालय था वो कहाँ था? तो वो था आपका शिमला में। यानी सेना का मुख्यालय आपका मुख्य रूप से कहाँ था? तो शिमला में था। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे कि नाना साहब का असली नाम क्या था? तो धोंडो पंत। यानी नाना साहब का असली नाम क्या था? धोंडो पंत। तो याद रखिएगा नाना साहब का जो असली नाम था वो क्या था? धोंडो पंत। इसके बाद कहता है तोपखाना का मुख्यालय मेरठ में था। चूँकि आपको पहले भी बता चुके हैं कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ तो इसमें आपका अंग्रेज़ों ने तोप का भी बड़े स्तर पे प्रयोग किया, तो तोप का जो मुख्यालय था वो आपका मेरठ में था। तो याद रखिएगा, आपको पूछा जाए कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो आपका तोप का मुख्यालय वो था वो मेरठ में था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जो आपका प्रतीक था वो आपका कमल और रोटी था, यानी कमल और रोटी इंडिकेटर था जिसके मदद से विद्रोह को संचालित करना था। तो आप याद रखिएगा, पूछेगा कि संकेत के रूप में या प्रत्येक के प्रतीक के रूप में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में क्या था? तो वह था कमल और रोटी या रोटी या कमल, है ना, याद रखिएगा। इसके बाद कहता है कि जब अठारह सौ का विद्रोह घट रहा था तो उस समय भारत में कौन सम्राट थे? तो आप जानते हैं कि मुगल का अंतिम सम्राट बहादुर शाह ज़फ़र थे और वही जो है अंतिम बादशाह के रूप में नेतृत्व कर रहे थे। हालांकि वो जो है रहमान नाइक के अनुसार उनके बाद कोई उनके पास चारा था नहीं, यानी कहने वो बेबस थे, लाचार थे, है ना। तो याद रखिएगा, आपको प्रश्न पूछेगा, बार बार पूछता है कि अठारह के विद्रोह के समय जो आपका भारत का जो सम्राट थे वो कौन थे? तो बहादुर शाह ज़फ़र। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट, कहता है नाना साहब के कमांडर एंड चीफ कौन थे? तो तात्या टोपे, यानी नाना साहब का कमांडर और चीफ कौन थे? तो तात्या टोपे, याद रखिएगा। इसके बाद आ जाइए फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस, है ना, आज़ादी की पहली लड़ाई कह सकते हैं। तो यहाँ पे इस पुस्तक की रचना जो है बी डी सावरकर ने किया, विनायक दामोदर सावरकर ने। तो याद रखिएगा कि first independence war of independence का लेखक कौन है? तो आपको बी डी सावरकर हैं। इसके बाद दक्षिण भारत का जो मद्रास जो आपका प्रांत था वो अठारह के विद्रोह में बिल्कुल अछूता रहा, यानी अलग रहा। यानी अठारह का जो विद्रोह हुआ तो उसमें जो है मद्रास जो है वो बिल्कुल आपका क्या रहा, अछूता रहा, अलग रहा। इसके बाद हम लोग चर्चा करते हैं कि कुंवर सिंह, कुंवर सिंह ने एक ऐसे व्यक्ति थे जो बिहार प्रांत से जुड़े हुए थे, बिहार के आरा से जुड़े हुए थे, जिस जगदीशपुर कहिए तो जगदीशपुर आरा से जुड़े हुए थे, और इन्होंने अंग्रेज को कई बार पराजित किया। तो आपको प्रश्न पूछा जाएगा कि अंग्रेज़ों को बार बार पराजित करने का कार्य कौन किया? तो आपका वीर कुंवर सिंह। वो कहाँ के थे? तो आपका बिहार प्रांत के थे। इसके बाद अठारह के विद्रोह में पूछा जाए कि अठारह का जो विद्रोह हुआ उसमें सबसे ज़्यादा सेना किस प्रांत से था? तो आपको याद रखिए अवध प्रांत, यानी अवध प्रांत से सबसे ज़्यादा सेनाओं की संख्या था जो अठारह के विद्रोह में भाग लिया। इसके बाद राजा गंगाधर राव, लक्ष्मीबाई जो थी राजा गंगाधर राव की पत्नी थी। तो हमेशा वीवीआई क्वेश्चन आपको पूछता भी है कि रानी लक्ष्मीबाई जो है किसका पत्नी थी? तो आपका राजा गंगाधर राव। चलिए इसके बाद हम लोग कहते हैं अवध। ऐसे तो आप जानते हैं कि महिला की बात करें तो झांसी की रानी जो है सबसे पहले मुंह पे आता है, लेकिन आपको पूछा जाए कि अवध प्रांत में जो एक महिला जो नेतृत्व किया सफल, वो महिला का नाम क्या था? तो बे बेगम हजरत महल, यानी अवध से जो नेतृत्व किया महिला वो आपका बेगम हजरत महल। तो याद रखिएगा कि अवध से नेतृत्व करने वाला जो महिला थी वो थी आपका बेगम हजरत महल। इसके बाद महारानी विक्टोरिया, अठारह में जो है एक घोषणा पत्र जारी किया, जिसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है, महान अधिकार पत्र, है ना। ये इलाहाबाद से घोषणा की थी। तो याद रखिएगा, आपको पूछेगा कि मैग्ना कार्टा भारत का क्या है, तो जो आपका विक्टोरिया द्वारा जो घोषणा पत्र किया गया था, महान घोषणा पत्र, उसी को हम लोग मैग्ना कार्टा कहते हैं, है ना। इसके बाद सैनिक विद्रोह का पहला उदाहरण आपको सत्रह ईस्वी को मिलता है। आपको वीवीआई क्वेश्चन है, क्योंकि जब बक्सर का युद्ध हुआ था तो अंग्रेज़ों का एक बटालियन जो है आपका मीर कासिम को सहायता किया था। हालांकि वहाँ पे बहुत सारे सैनिकों पे आपका कार्रवाई किया गया था, अदालती कार्रवाई किया गया था, बाद में उनको फांसी का सज़ा भी चढ़ा दिया गया था। लेकिन यहाँ पे अगर आपको प्रश्न पूछा जाए कि सबसे पहले विद्रोह का उदाहरण कहाँ मिलता है, सत्रह यानी बक्सर के युद्ध में मिलता है। इसके बाद आइए, राइफल एनफील्ड का प्रयोग जो है किया जाना था सफल, वो था डमडम, इसके बाद अम्बाला और सियालकोट, यानी जो एनफील्ड राइफल ब्राउन बेस के जगह पे आया था उसका जो प्रयोग किया जाना था वो कहाँ किया जाना था, तो डमडम, सियालकोट और अम्बाला, तो याद रखिएगा। इसके बाद स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा किसने, बी डी सावरकर ने। बी डी सावरकर ने कहा कि अठारह का जो विद्रोह था ये स्वतंत्रता की पहली लड़ाई थी। तो याद रखिएगा, स्वतंत्रता की पहली लड़ाई की बात जो है बी डी सावरकर ने कहा। इसके बाद महारानी विक्टोरिया भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश शासन, आप देखिए जैसे ही आपका अठारह का विद्रोह घटा तो ये विद्रोह इतना व्यापक था, इतना बड़ा था कि इसमें अगर थोड़ा सा भी अगर भारतीय अन्य लोगों सपोर्ट करते तो हमारी आज़ादी उस समय भी ही मिल गई होती। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोग इस विद्रोह से अछूता रहा। तो इस कारण से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, ब्रिटिश सरकार है, वहाँ पे लगा कि ये जो कंपनी का शासन है इसके है ना अयोग्यता या इसका मिसयूज के कारण इतनी बड़ी विद्रोह घटा, तो ऐसा हाँ, नहीं होना चाहिए फ्यूचर में। तो इसलिए क्या महारानी विक्टोरिया ने घोषणा की कि अब जो भारत का जो सत्ता का संचालन जो होगा, प्रशासनिक संचालन, वो सीधा सीधी इंग्लैंड से होगा, यानी उसका ताज इंग्लैंड के हाथों में होगा। तो यह जो है आपका एक नवंबर अठारह को की गई। कब किया गया? एक नवंबर अठारह को। इसके बाद कहता है विद्रोह के पूर्व जो आपका यूरोपीय जो सैनिक था उसका संख्या लगभग पैंतालीस हज़ार था, जो बाद में बढ़ा करके पैंसठ हज़ार कर दिया गया। यानी लगा कि आने वाला वक्त में हमें और प्रकार का युद्ध को झेलना पड़ेगा, तो इसलिए वो क्या किया, अपने सैनिकों की संख्या पैंतालीस हज़ार से पैंसठ हज़ार कर दिया गया। और वहीं जो है भारतीय सैनिकों की संख्या जो दो लाख अड़तीस हज़ार था उसको घटा करके एक लाख चालीस हज़ार कर दिया गया, ताकि इसका संख्या अगर कम होगा तो दबाने में या कहीं पर फिर से विद्रोह होता है तो जो समस्या हमको अठारह सौ सत्तावन में देखने को मिला वो समस्या आगे ना मिले। इसके बाद कहता है कि बंगाल में सैनिकों का अनुपात, चूँकि आप देखें कि अवध और बंगाल जो है काफ़ी एक्टिव रूप से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लिया, इसलिए वहाँ पे सैनिकों का अनुपात जो है घटा दिया गया। पहले अनुपात जो है एक अनुपात पाँच में था, लेकिन अब इसको घटा दिया गया है ना, इसको घटा करके एक अनुपात दो कर दिया गया, यानी दो भारतीय तो एक आपका यूरोपीय। उसी तरह से आपका बम्बई और मद्रास में एक अनुपात तीन कर दिया गया, यानी एक अंग्रेज और तीन आपका क्या भारतीय, है ना। इस प्रकार से आगे आइए, कहता अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सैनिकों, अब क्या है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है काफ़ी व्यापक था, काफ़ी खतरनाक था। तो यहाँ पे चयन जो सैनिक है पील आयोग के द्वारा जो है फिर से उसको चयन किया गया। और इस बार जो आपको सैनिकों का सिलेक्शन जो किया गया उसमें आपका गोरखा, सिख, पंजाबी और पूर्वी प्रांत जो है, सॉरी उत्तर प्रांत जो है महत्वपूर्ण रहा, यानी उत्तर प्रांत, सिख और गोरखा को सेलेक्ट किया गया, ताकि आपने देखा कि नेपाल के गोरखा भी जो है इस विद्रोह में बहुत अहम भूमिका निभाया दबाने में। इसके बाद आ जाइए, कहता है भारतीय स्वाधीनता आंदोलन का सहकारी जो इतिहासकार थे एस एन सेन थे। याद रखिएगा कि अगर पूछे भारतीय स्वाधीनता का सरकारी यानी सहकारी इतिहासकार कौन थे, तो एस एन सेन थे। कौन थे? एस एन सेन। इसके बाद कहता है कि भारतीय भाषा में विद्रोह को लिखने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था, यानी इस विद्रोह को भारतीय भाषा में लिखने वाला प्रथम जो व्यक्ति था वो था सैयद अहमद खां। सैयद अहमद खां, याद रखिएगा। यानी इस विद्रोह को भारतीय भाषा में लिखने वाला कौन था? सैयद अहमद खां। फिर कहता अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शिक्षित वर्ग जो है आपका तटस्थ रहा। आपने देखा कैसे दक्षिण भारत भी इससे अछूता रहा, कुछ राजा रजवाड़े भी अछू-, अछूता रहा। लेकिन ये भी प्रश्न पूछता है कि क्या शिक्षित वर्ग जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में शामिल हुए थे, तो आपका उत्तर होना चाहिए नहीं, यानी वो तटस्थ रहा, न तो वो अंग्रेज़ों को मदद किया और न ही भारतीयों को मदद किया, यानी पढ़ लिख करके मुथोपा बना रहा, देखता रहा, है ना। इसके बाद क्या है, पैदल सेना, उस समय जो पैदल सेना था उसको सात रुपया दिया जाता था, उसी में उसके कपड़े लत्ते सारे भत्ते की पूर्ति करनी पड़ती थी। और जो घुड़सवार था उसको सत्ताईस रुपया दिया जाता था। तो यहाँ पे जो वेतन भी जो था वो काफ़ी कम था। तो आप यहाँ पे जो भी दिया हुआ आपका प्रश्न था वो आसानी से आपको क्लियर हो गया होगा। ये पार्ट वन था। पार्ट टू में हम फिर से इस प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन को सिलेक्टेड लाऊंगा। और दोस्तों इसको आप बार बार रिमाइंड करें, इतना अगर आप कर लेते हैं तो मैं नहीं समझता हूं कि कोई भी कंपटीशन में आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा। तो मित्रों, अभी तक आपने मेरा channel read and pass GS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और ताकि हमारी हौसला बढ़ता रहे और इस प्रकार से जो है हम आपके लिए सेलेक्टेड प्रश्न को लाते रहें। तो ये पूरा 25 वर्ष का सेलेक्टेड क्वेश्चन है, तो आप इसको बार बार रिमाइंड करें, है ना। फिर हम अगले भाग में आपसे मिलते हैं नए प्रश्न के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।